बेबिका को जलाने के लिए अब मनीषा और एलविश एक हो गए हैं। एक दूसरे का हाथ पकड़कर जानबूझकर वो किचन एरिया में घूमते फिरते नजर आए, जिससे वो बेबिका को जला सके। वहां पर किचन एरिया में बेबिका के साथ साथ फलक, जिया, फुकरा हर कोई बैठा था और जब वहां पर हाथ पकड़कर घूम रहे थे एलविश और मनीषा, तो बेबिका तो नाराज़ हुई ही, एलविश को देखकर इस तरीके से फुकरा ने भी बड़ी धमकी दे दी। ऐसा क्या हुआ है, चलिए हम आपको बताते हैं। दरअसल जिस तरीके से अब मनीषा और एलविश गेम में मज़े लेते हुए नज़र आ रहे हैं, उससे एपिसोड्स वाकई में काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गए हैं। आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि कैसे जो है आज लाइव फीड में भी दिखाया गया कि बेबिका को जलाने के लिए एलविश और मनीषा हाथ पकड़कर किचन एरिया में घूम रहे थे। बेबिका ये देखकर काफ़ी हैरान हुई। बेबिका एलविश को मारने के लिए भी दौड़ी। वहीं इन दोनों को हाथ पकड़कर घूमते देखकर जिया और फलक भी जोर-जोर से हंसने लग गए। लेकिन यहाँ फुकरा अपने दिल पर हाथ रखकर बोले कि यार all is well, all is well, ये सब मत करो और ज़रा तो थोड़ा सा दूर ही रहना। और वो इस तरीके से एलविश को टोकते हुए नजर आए हैं और बोलते हुए नजर आए हैं कि मनीषा से थोड़ा दूर ही रहना। तो एक बात तो तय है कि फुकरा जो है अपनी दोस्त को लेकर काफ़ी पॉजेसिव है। उसे ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आ रही कि उसका ये दोस्त के करीब और कोई भी जाने की कोशिश करे, और इसीलिए जब एलविश और मनीषा इस तरीके का रोमांस का फेक एंगल क्रिएट कर रहे थे तो फुकरा ने उसी समय टोक दिया। आप इस बारे में क्या कहेंगे कमेंट करके ज़रूर बताएं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।